आज मैं आपके साथ सेयर करने जा रही हूं धावे स्टाइल कठल की सब्जी सारे समान के क्वांटिटी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है सब्से पहले हम कढ़ाई को गैस पर रखकर गर्म करेंगे जब कढ़ाई गर्म हो जाए तो उसमें हम दो कर्ची तेल लगभग 75-100 ml तेल को डाल कर गर्म करेंगे जब तेल से धुआ आने लगे तेल का जहांस लगने लगे तब हम उसमें दो से तीन तेजबत्ता दो सुखी लाल मिर्च एक बड़ी लाइची एक से डेर इंच धालचीनी के टुकड़ा दो से तीन हरी लाइची चार से पांच लॉंग और आधा फूल जाइफल डालकर उसे तेल में अच्छी तरह से चटकने देंगे जब सारे सुखे मसाले तेल म मैं दढ़िए डाल देंगे मैं प्यास को टील में डालने के बाद हम इसे चलाते हुए लगातार चलाते हुए पहने जब तक की वह कैरमलाइज ना हो जाये मसाले हमें मेडियम फ्रेम पर फ्राइब करना है कि मेडियum फ्रेम पर थोड़ी देर चलाते हुए ऻंफ प्याज को कैयरमलाइज होने तक पका ? जब प्याज अच्छी तरह से केयरमलाइज हो जाए तब हम इसमें ड्राई मसाले डालेंगे सब्जी में डालने के लिए हम 500 ग्राम प्याज लिए हैं तो 100 ग्राम टमाटर 10 से 15 कलियां लैसन और हर 2-3 हरी मिर्च आप अपने तीके खाने के निसार लेंगे मैंने इसमें 2 स्पविया निसार दोर हरी मिर्च लिए हैं क्योंकि मैंने इसमें सुखी लाल मिर्च डाला आहां और मिर्च पाउडर भी डालूंगे आप अपने दिके खाने के निसार मिर्च बढ़ाते हैं गटा सकते हैं इसे हम घंडर में बारीक पेस्ट बना लेंगे अब हम भूने हुए प्याज में सुख्य मसाले दालेंगा इसमें मैंने आदा चमच हलदी पाउडर एक चिकन मसाला एक चमच किचन किंग मसाला और किसमीरी लाल मिर्स डालने से सब्सक्राइख का अच्छा यह सब्सक्राइख को तीखा जादा नहीं करता है सिर्फ कलर अच्छा अगर आपके पास देगी लाल मिर्च हो तो अपने तीखे खाने के अनुसार कम या ज्यादा डाल सकते हैं अब इन सारे सुखे मसालों को डाल कर हम हलका चला लेंगे अगर आप टमाटर को काट कर डाल रहे हो तो इस स्टेश पर प्याज और सुखे मसालों में थोड़ सा पान अगर आपको अध्रक खाना पसंद हो तो आप इसमें एक इंच अध्रक का टुकड़ा भी हलका दरदरा या कद्दू कस करके डाल सकते हैं अब हम इस मसाले को अच्छी तरह से चला कर पांस मिनट तक पकाएंगे लगबग पांस मिनट लगातार चलाते हुए पकाने के बाद हम इसमें नमक एड़ कर देंगे मैंने यहां कटल के सब्जी में आलू कभी इस्तमाल किया है अगर आपको कटल के सब्जी में आलू पसंद नहों तो आप आलू ना डाले लेकिन मिझे कटल के सब्जी में आलू अच्छा लगता है इसलिए मैंने इसमें 500 ग्राम कटल और दो मीडियन साइज अलू को काटकर अच्छी तरह से धूकर रख लिया है कटल को आप काट के पहले काटकर पांस मिनट छोड़ दे ताकि उसका गम निकल जाए उसके बाद कटल को पतले पतले टुकड़े काटकर उसके छिलके को निकालकर उसे पानी में डाल और आप चाहें तो इस सब्जी को डाइरेक्ट कुकर में भी इतने स्टेश तक भून के पका सकते हैं मैंने कढ़ाई समय इसलिए कि कढ़ाई में चलाना तो आसान होता है अब बड़ा स्पेस होने से मसाले अच्छी तरह से भूनते हैं इसे मैं थोड़ी दर पकाऊंगी 那么 strongly would apply by achieve और यहां पकाउंगी और हम उब घ्राफिघ द्रॉक्षा कशलियाई पॉल्हें से कुकर में जालो कि मरी सब्जीक है इसलिए में सब्सक्राइब काउड का इक बाद में दो फ्लैम पर 2 products की आने तक पकाउँगे कि मैंने सब्जी को कुकर में डालने के बाद हम उसमें एक कप पानी डाल डेंगे अपने पानी डाल सकते हैं तो आप पानी बढ़ा सकते हैं यह स्वें पाणी डबात Was जब कुकर का स्टीम ठंडा हो जाए तब हम इसे खोल लेंगे कुकर खोलने के बाद हम इसमें आधी चमच गरम मसाला और कटे हुआ हरी धनिया डाल देंगे कि गरम मसाला और हरा धनिया डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से चला देरेंगे ताकि इस अब हम इसे सरविंग गोल में निकाले के इसे ऊप गरम गरम खinka सकते हैं यह सब्जी आप पूरी रोटी नान पुलाव और चाल के साथ खा सकते हैं यह खाने में बहुत ही स्वाधिस्ट लगती है जो चिकन नहीं खाते हैं उन्हें यह चिकन जैसा ही लगेगा अगर आपको चिकन का स्वाध पसंद नहों तो आप इसमें चिकन मसाला ना डाले चिकन